हेलो फिरेंड्स अस्सलाम लेकूं दो पहर के एक वज़ रहे हैं आज मैं अपना ब्लॉग एक वज़े से स्टाट कर रही हूं मैं यहां लंच के लिए बना रही हूं आलू गोस्त मैंने चिकन आलू गोस्त बनाया हुए इसके साथ खाने के लिए मैंने चपाती बनाया आटा गोस्त के पहले से मैंने रख लिया था बच्चों के स्कूल से आने का टाइम हो चुका है तो मैंने सोचा पहले रोटी डाल ले बन चुकी हैं, मैं फ्लेम को आफ करती हूँ निदे शुर्ट से आ गए थे तो हम सबने मिलके खाना खा लिया था साम के बज रहे हैं, 5 बच्चों ने समोसा काने के लिए जिद लगा दी है मैं यहाँ पर बच्चों के लिए समोसा बनाने जा रही हूँ इसके लिए मैंने समोसा पहले से बना के रख लिया है इसकी रेस्पी मैं सेयर नहीं कर रही हूँ मैं ऐसे ही बनाते हुए आप सब के साथ सेयर कर रही हूँ यह बहुत क्रेस्पी बनता है और बहुत जटपट से बन जाता है तो मैंने यह चिकन समोसा बनाया हुआ है, आप इसकी चाहें तो चिकन मटन या पनीर से भी कर सकते हैं, मैं यहाँ पे चिकन समोसा बना रही हूँ, बहुत क्रेस्पी सा है, इसे मेडियम टुलो फलेम पे मैंने सेक लिया, आप देख सकते हैं, दोनों साइड से क्रेस्पी सा यह बहुत जटपट से बन जाने वाला समुसा है तो आप भी इसे ट्राइ कर सकते हैं तो मैं यही सोचती हूं कि मैं घर पे कुछ नकुछ उन्हें बना के डेली साम में दिया करूं और फेमली के साथ कोई भी चीज खाने में इंजॉय करने में मजा ही अलग होता है मैं सारे सम समुसे को आप देख सकते हैं फ्राइ कर चुकी हूं तो बच्चों को लिए के चली चाय के साथ समुसा एंजॉय करने बच्चे चटनी से खाएंगे तो फिर इंस किस किस को चाय के साथ समुसा खाना पसंद है कमेंट में जरूर बताईएगा जैसे कि अगली वीडियो में आ जो कपड़ा है बहुत अच्छा है और इसकी प्रिंट है नो बहुत ब्यूटिफूल है तो हम सब को यह बहुत पसंद आया आप सब कैसा लगा कमेंट में जरूर बताईएगा इसकी प्राइज मैं स्क्रीन पर में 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 मुझे प्राइज याद नहीं है लेकिन इसकी जरूरत लग रहा है आप सब को कैसा लगा कमेंट में बताईएगा और मेरी वीडियो थोड़ी से भी उजफुल लगे आज की वीडियो आपको पसंद आये तो अपने फिरन्स को जरूर से एर करिएगा चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन के गंटी को पुछ कर लिजिएगा ताके हर नए वीडियो की निटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे इसका प्राइज और मैंने कितने साइज में यह सब पर्चेस किया है इसका सारा मैं स्क्रीन पे मेंसन कर दूंगी आप वहां से देख सकते हैं यह मेरे छोटा सा व्लोग कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा मेरे विलॉग पर ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए आप सब के प्यार और सपोर्ट की बहुत जरूरत है तो फिर अप सब आइसे ही सपोर्ट करते रहे हैं आप सब का प्यार देखके मुझे बहुत अच्छा लगता और पेंट करती हूँ, अल्लह हाफीज